श्रीमद हूम रेमेडीज में आपका स्वागत है वह आम आपको बताएंगे कि अगर आप खाली पेट थोड़ा सा कच्चा लसुन रोज खाते हैं तो उसके क्या फायदे होंगे रोजाना खाली पेट थोड़ा सा कच्चा लसुन खाने के बहुत सारे फायदे हैं लसू सिब खाने का स्वाध नहीं बढ़ाता बल्किसे खाने के अनिक हेल्दी फायदे भी है आप सूच भी नहीं सकते हैं कि लसून की एक कली कितने रोगों खत्म कर सकती है यह कई बिमारियों की रोग थाम और उप्चार में प्रभावी है कुछ भी खाने या पीने से पहले लसून खाने से ताकत बढ़ती है यह एक महस्पुर्ण प्राक्रितिक एंटी बायोटिक की तरह काम करता है आजवेज में लसून को जवान बनाये रखने वाली आसदी माना गया है साथ ही यह जोडों के दर्द का भी अच्युक दवा है आज हमको बताने जा रहे हैं कि लस लसून खाने से हाइपरटेंशन के लक्षनों से आराम मिलता है यह ना क्यों ब्लड सर्कुलेशन को नियमित करता है बरके दिल से सम्मंधित समस्याओं को भी दूर करता है साथ ही लीवर और मुत्राश्य से भी सुचार रूप से काम करने में सहायक होता है फिर यह डाइरि है कि लसून तंत्रिकाओं से सम्मंधित विमारियों को दूर करने बहुत लाबकारी होता है लेकिन के वल तभी जवी से खाली पेट खाये जाए यह आपकी भूब को बढ़ाएगा यह डेजेस्टिव सिस्टम को ठीक करता भूब भी बढ़ाता है जब भी आपको घवराट होती है तो फेट में एसिड बनता है लहसुन इस एसिड को बने से रोपता है यह तनों को कम करने में भी सहाइव होता है मैं इसके आपको Vecal pick उपचार बताता हूँ या एक्छलम है यह एक वेकल पिक उपचार खुद में भी है जब डी डौकसिफिकेशन की बात आती है तो वेकल पिक उपचार के रूप में लहसुन बहुत प्रबावि होता है लसुन सरीर के सुछम जीवों और कीड़ों से बचाता है अनेक तरह की बीमारियों जैसे डायबेटीज, ट्यूफर्स, डिप्रेशन और कुछ परकार के कैंसर की रोग था में भी साहिक होता है पिर आपके स्वसन तंत्र को मजबूत बनाता है लसुन स्वसन तंत्र के लिए बहुत लब आग है या अस्थमा, निमोनिया, जुकाम, ब्रोंकाइटिस, पुरानी सर्दी, फिवरों में जमाव और कफ यादी की रोग थाम वो अपचार में बहुत प्रभाल साली होता है तिरी अगर आपको ट्यूबर क्लॉसेस है, ति ट्यूबर क्लॉसेस में लसुन पर अधारित इस उपचार को अपना है, कि एक दिन में लसुन की एक पूरी गाट खाएं, टीबी में यह उपाय बहुत असरदार साबित होता है तो धन्यवाद आप हमेरे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपनी कमेंट दीजिए